दौला मेटी ग्राम पंचायत ने डौक्टर बाबा साहिब आमबेड कर को अभिवादन किया डौक्टर बाबा साहिब आमबेड कर के महापडी निर्वान दिवस पर ग्राम पंचायत दौला मेटी में आमबेड कर के प्रतिमा को माल ल्यार्पन कर श्रद्दान जली अर्पित की गए दॉक्टर बाबा साहिब अम्बिड करके जीवन चरित्र पर मान्यवरों ने प्रकाश डाला बाभाबाा साहिब अम्बिडकर ने सभी जाती धर्म के लिए काम किया है सविधान रचकर विश्व का सबसे ताकतवर सविधान भारत का है बाबा साहाब नहीं होते तो आज दबे कुछले लोगों को न्यायन नहीं मिलता सबसे बड़ा काम महिलाओ के लिए किया है सविदान में महिलाओ को सुरक्षा प्रदान की आमबेडकर दूर डूरुष्टी के नेता थे उनके सविदान पर 70 साल से देश चल रहा है सभी को समान अधिकार दिलाने का महानकारिय आमबेडकर ने किया है आज के दिन आमबेडकर को याद करना हम भारतवासियों का करतव्य है सभी समाश के तपके के लोगों ने आमबेडकर को मानने का आवहान पोट भरे ने किया है इसा हुसर पर सर्पंच आनंदा कप निचोर उपसर्पंच गजानन रामेकर ग्राम विकासरिकारी विश्ण पोर्भरे नितिन अरसर प्रशांत केवटे सतेश खोबरागडे के साथ ग्राम पंच चात कर्मचारी उपस्तित थे सद्दान जले देता है आज ग्राम पंच दवला मेटी ये थे सहा डिशंबर डाक्टर बाबासाइब आमेटकर परी निर्वान दिवसाचा कारेकरम साजरा करने दला या कारेकरम आला ग्राम पंच चाप्रथम महिला तथा सर्पंच आनंदा कपनी जोर माजी सर्पंच गोमाशे जी माजी सदस्चे प्रकाश्च मेश्राम खेर कर जी ग्रामप जेजर सर्व सन्मन्य सदस्चे गावातिल प्रतिस्टित नग्री आनी महिला मुठा संकेने या ठीकानी उपस्तित होत्या इन बीसीयन के लिए वाडी से सुनिल शेटी के साथ अभिशेक पांसी के रिपोर्ट हूँ झाल